Welcome to my YouTube channel Accounts Admire. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि डाकघर बचत खाते पर कितनी ब्याज देता है। अगर आपने post office में अपना saving account खोल रखा है तो उस पैसे पर आपकी साल के अंत में, मतलब ये लास्ट में आपको कितनी इंटरेस्ट आपके अकाउंट में क्रेडिट होगी। तो टाइम को ज्यादा वेस्ट ना करते हुए चलते हैं अपने टॉपिक पे। तो देखिए यहां पर आपको समझना पड़ेगा, जब भी हम डाकघर में अपना saving account मतलब बचत खाता खोलते हैं तो वहां पर जो हमें ब्याज मिलती है वो ब्याज किस दर पे मिलती है? चार प्रतिशत वार्षिक। चार प्रतिशत कैसे मिलती है? वार्षिक होती है। अच्छा, ये जो ब्याज की दर है, जो हमें ब्याज मिलती है हमारे IBB पर मिलती है। किस पे? IBB के बेस पे मिलती है, इंटरेस्ट बियरिंग बैलेंस के बेस पे। ठीक है, आपको जो मासिक ब्याज मिलती है, मतलब ये मासिक का मतलब हुआ हर महीने आपका IBB निकाला जाएगा, ठीक है, इंटरेस्ट बियरिंग बैलेंस निकाला जाएगा और उस IBB का टोटल करने के बाद उसका एवरेज IBB लिया जाएगा और इस एवरेज IBB बैलेंस पे आपको ब्याज आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। ठीक है, तो हम समझते हैं IBB कैसे लगता है हमारे अकाउंट में। ठीक है, तो मान लेते हैं हमारे अकाउंट में, मान लीजिए एक अप्रैल, एक अप्रैल 2024 को हमने अपने डाकघर के बचत खाते में POSO post office saving account में एक लाख रुपया जमा किया। कितना जमा किया? एक लाख रुपया। ठीक है, एक लाख रुपया हमने जमा कर दिया। तो इसमें जो हमें ब्याज मिलेगी वो कब मिलेगी? हमारे अकाउंट में जो क्रेडिट होगी ब्याज वो होगी एक अप्रैल 2025 को। अब कितनी क्रेडिट होगी इसका हमें पहले IBB निकालना पड़ेगा। मतलब एक लाख रुपए हमने जमा कर दिया अपने saving account में। कौन से saving account में? डाकघर के saving account में, डाकघर के बचत खाते में। और ना तो हम पैसा विड्रॉ किया हमने और ना ही हमने पैसा कुछ डिपॉजिट किया। मतलब एक साल तक एक लाख रुपया हमारा जो का तो ही पड़ा रहा। ठीक है, तो हर महीने इसका IBB हम कैसे निकालेंगे? तो यहां पर देखिए अप्रैल महीने का कितना होगा IBB? एक लाख रुपया। ऐसी अप्रैल का, मई का, जून का, जुलाई का, अगस्त का, सितंबर का, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च तक हमारा जो टोटल IBB आएगा, जो टोटल IBB हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? लगभग हमारा टोटल IBB हो जाएगा करीब बारह लाख रुपया। इस बारह लाख रुपए का हमें एवरेज IBB निकालना पड़ेगा। बारह लाख का जब आप बारह महीनों से भाग करेंगे तो कितना आएगा? एक लाख रुपया। तो यहां पर अब हम इसकी इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। अच्छा, इंटरेस्ट किस पे लगेगी? एवरेज IBB पे। और एवरेज IBB हमारा कितना निकला था? एक लाख रुपया। टोटल IBB था बारह लाख, हमने बारह महीनों से भाग किया तो कितना आया? एक लाख। मींस एक लाख रुपए पे जो ब्याज लगेगी किस हिसाब से लगेगी? चार प्रतिशत वार्षिक।
चार बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो को काट देते हैं, हजार का गुणा चार से करा देते हैं, तो यहां पर हमारा आंसर आ जाता है चार हजार रुपए। मतलब एक अप्रैल 2025 को हमारे अकाउंट में कितने रुपए ब्याज के क्रेडिट होंगे? चार हजार रुपए। और चार हजार और एक लाख मिला के कितना हो जाएगा? एक लाख चार हजार रुपया। चार हजार इंटरेस्ट का क्रेडिट हो जाएगा और टोटल जो बैलेंस हो जाएगा एक लाख और चार हजार, एक लाख चार हजार, ये हो जाएगा हमारा बैलेंस। कब हो जाएगा? एक अप्रैल 2025 को, जब हमने एक लाख रुपया जमा किया POSA means post office saving account में, और ना तो हम कुछ पैसे का विड्रॉ करते हैं और ना ही हम पैसा कुछ डिपॉजिट करते हैं, तो हमें कितनी ब्याज मिलेगी? चार हजार रुपए ब्याज मिलेगी। ठीक। अच्छा, अब हम एक और एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि ये IBB का लगाने का तरीका क्या है, कैसे लगता है IBB, और अच्छे से समझते हैं। ठीक, तो यहां पर देखिए हम एक एनालिटिकल टेबल से समझ सकते हैं post office saving account में हमारी इंटरेस्ट क्रेडिट किस तरीके से होती है। तो देखिए यहां पर हमारा एक चार दो हजार चौबीस को जो बैलेंस था वो कितना था? दस हजार रुपए। ठीक है, तेरह चार दो हजार चौबीस को हमने विड्रॉ किया अमाउंट कितना? पांच हजार। दस हजार में से पांच हजार निकाला, बैलेंस कितना बचा? पांच हजार। ठीक, फिर हमने उन्नीस चार दो हजार चौबीस को फिर से विड्रॉ किया अमाउंट कितना इस बार? तीन हजार। पांच हजार में से तीन हजार निकाल लिया, कितना बचा बैलेंस? दो हजार रुपए। ठीक, फिर सत्ताईस चार दो हजार चौबीस को इस बार हमने निकाला नहीं अमाउंट, डिपॉजिट कर दिया, कितने रुपए? तेरह हजार रुपए। दो हजार बैलेंस था, तेरह हजार जमा करे, कितने बचा बैलेंस? पंद्रह हजार। ठीक, फिर चौदह ग्यारह दो हजार चौबीस को हमने फिर अमाउंट विड्रॉ किया, पंद्रह हजार में से बारह हजार निकाल लिए, कितना बचा? तीन हजार। ठीक, फिर अट्ठाईस ग्यारह दो हजार चौबीस में फिर हमने अमाउंट विड्रॉ किया इस बार दो हजार, कितना किया? दो हजार। तीन हजार था बैलेंस, दो हजार निकाल लिया, एक हजार रुपया बचा। ठीक है, तो यहां पर अब आपको बताना है कि एक चार दो हजार पच्चीस में इस अकाउंट पे कितनी इंटरेस्ट क्रेडिट होगी, कितने रुपए यहां पर ब्याज के जमा होंगे हमारे post office saving account में, कैसे निकालेंगे समझते हैं। तो देखिए यहां पर आप देखिए अप्रैल महीने के ट्रांजैक्शन, ठीक, IBB निकालेंगे इसका हम क्या निकालेंगे? IBB, interest bearing balance. ठीक, तो देखिए अप्रैल महीने में ये चार ट्रांजैक्शन है, ये तो हमारा बैलेंस है। ठीक, ये भी अप्रैल महीने के महीने में आ रहा है, ये भी अप्रैल में आ रहा है, ये भी अप्रैल में आ रहा है। ठीक है, अब आप देखिए अप्रैल महीने में दस के बाद, दस तारीख के बाद मिनिमम बैलेंस क्या है, दस तारीख के बाद मिनिमम बैलेंस, तो दस के बाद तेरह, और इसके बाद मिनिमम बैलेंस आपको कौन सा दिखाई दे रहा है? दो हजार। इसका मतलब जो हमारा IBB होगा अप्रैल महीने के लिए वो कितना होगा? दो हजार। इस अमाउंट पे इंटरेस्ट कैलकुलेट होगी। ठीक है, अच्छा फिर हम आते हैं मई के महीने में। अब मई का महीना हमारा पांचवां महीना है, दस के बाद मिनिमम बैलेंस, भाई अप्रैल महीने में हमारा जो टोटल बैलेंस था वो कितना था? पंद्रह हजार बैलेंस हो चुका था। लेकिन जब हम मई के महीने में आएंगे, मई के महीने में तो हमारा बैलेंस कितना होगा? ये पंद्रह हजार। यानी कि मई के लिए जो IBB होगा दस के बाद मिनिमम बैलेंस, हमने मई के महीने में कुछ नहीं ट्रांजैक्शन किया, जून में नहीं किया, जुलाई में नहीं किया, अगस्त में नहीं किया, सितंबर में नहीं किया, ना अक्टूबर में किया, तो इन सभी महीनों के लिए जो हमारा IBB होगा वो कितना होगा? पंद्रह हजार। बैलेंस होगा दस के बाद मिनिमम बैलेंस तो हमारा पंद्रह ही है, ना हमने कुछ जमा किया ना हमने कुछ निकाला। अप्रैल मई, मई के लिए IBB पंद्रह हजार, जून के लिए IBB पंद्रह हजार, जुलाई के लिए IBB पंद्रह हजार, अगस्त के लिए IBB पंद्रह हजार, सितंबर के लिए IBB पंद्रह हजार, अक्टूबर के लिए IBB पंद्रह हजार। अब आते हैं हम नवंबर के महीने में, ठीक है। ये हमने पंद्रह पंद्रह लिख लिया, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के, के लिए, ठीक है, पंद्रह पंद्रह आ चुका IBB हमारा। जब बात आएगी नवंबर के महीने, नवंबर में हमने ट्रांजैक्शन किया था चौदह अट्ठाईस, ये दो ट्रांजैक्शन है नवंबर के महीने के, हमारे दो ट्रांजैक्शन हुए हैं, ठीक है। दस के बाद मिनिमम बैलेंस, यहां पर हमने विड्रॉ किया, दस के बाद मिनिमम बैलेंस क्या दिखाई दे रहा है? हजार। यहां पर मिनिमम बैलेंस था दो हजार और यहां पर है हजार। इस बार जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगी वो हजार रुपए पे होगी, ना कि तीन हजार पे। हमने पैसा विड्रॉ किया, निकाल लिया, तीन हजार बचा। फिर हमने अट्ठाईस तारीख को पैसा विड्रॉ कर लिया दो हजार, हमारा एक हजार रुपए बचा। दस के बाद मिनिमम बैलेंस एक हजार, मींस नवंबर के महीने के लिए हमारा IBB होगा हजार रुपए, ठीक है। दिसंबर के महीने के लिए हमारा IBB होगा हजार रुपए, जनवरी के लिए हजार, फेब के लिए हजार और मार्च के लिए भी हजार, ठीक। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, टोटल बारह महीने हो चुके हैं, ठीक है। एक साल के बाद इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है हमारी पासबुक में। टोटल करते हैं इसका, टोटल IBB कर लेते हैं, टोटल IBB, ठीक। पंद्रह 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 पंद्रह, चार बार पांच छह, यानी कि पंद्रह छिंग नब्बे, नब्बे इक्यानवे बानवे तिरानवे चौरानवे पिचानवे और दो, सत्तानवे हजार। तुम्हारा टोटल IBB आया सत्तानवे हजार बारह महीने के लिए। अब हम इसी का कर लेते हैं एवरेज IBB। क्या कर लेते हैं? एवरेज IBB कर लेते हैं, ठीक, यानी कि पर मंथ का हम IBB निकाल लेते हैं। तो यहां पर लिख लेते हैं पर मंथ इंटरेस्ट बियरिंग बैलेंस कैसे निकालेंगे? सत्तानवे हजार है ना, इसका एवरेज कर लेते हैं, भाग दे देंगे किससे, बारह से, क्योंकि बारह महीने। तो यहां पर हम डिवाइड कर लेते हैं सत्तानवे हजार का किससे, बारह से। तो हमारा आंसर आ जाता है आठ हजार तिरासी दशमलव तीन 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 करके आ जाएगा, आठ हजार तिरासी दशमलव तीन तीन। ठीक, ये आ गया पर मंथ के लिए हमारा IBB. अब इसके निकालते हैं भाई इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कैसे लगती है? चार प्रतिशत वार्षिक इंटरेस्ट लगती है, चार प्रतिशत वार्षिक, मतलब आठ हजार तिरासी दशमलव तीन तीन गुणा चार बट्टे सौ। तो यहां पर हम गुणा कर लेते हैं आठ हजार तिरासी दशमलव तीन तीन का किससे, चार से, और भाग लगा देते हैं सौ से। तो यहां पर हमारा आंसर आ जाता है तीन सौ तेईस दशमलव तीन तीन, ये रुपया आ गया। अच्छा, दशमलव के बाद क्या है, तैतीस, मतलब पचास पैसे से छोटी संख्या है। तो यहां पर जो हमारी इंटरेस्ट क्रेडिट होगी हमारे अकाउंट में वो कितनी होगी, तीन सौ तेईस रुपए। ठीक, तो हमारी फाइनल इंटरेस्ट होगी तीन सौ तेईस रुपए, यानी कि एक चार दो हजार पच्चीस को हमारी इंटरेस्ट का पैसा जुड़ेगा तीन सौ तेईस रुपए। ठीक, और यहां पर बैलेंस हो जाएगा हजार रुपए ये बैलेंस और तीन सौ तेईस रुपए ये, तो कितना हो जाएगा तेरह सौ तेईस रुपए हमारा बैलेंस हो जाएगा। तो इस तरीके से पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट पे इंटरेस्ट कैलकुलेट होती है। लेकिन अगर आपने एक लाख रुपया जमा किया एक साल के लिए और ना तो उस पैसे में से कुछ आपने पैसा निकाला और ना ही कुछ डिपॉजिट किया, तो उसका IBB टोटल करेंगे कितना बनेगा, बारह लाख, डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से कितना हो जाएगा, एक लाख। ठीक, एवरेज आ गया IBB. जब उस पर इंटरेस्ट कैलकुलेट होगी चार प्रतिशत वार्षिक, तो कितने रुपए हो जाएंगे, चार हजार रुपए इंटरेस्ट हो गई, एक लाख चार हजार रुपए हमारा बैलेंस हो जाएगा, चार हजार रुपए हमें इंटरेस्ट मिल जाएगी। तो I hope ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you.